रेके बागाव का स्वागत है रुख करते हैं परदेश की कदिविधीं की और जिला बिलासपुर के गुमार्मी उपमंडल की पंचायत मराहना के गाम मजोर्टी के रहने बाले डॉक्टर बिक्रम शर्मा ने अपने घर में कौफी का उतपादन कर दूसरों के लिए मशाल और युबाओं के लिए प्रेणा स्त्रोत बनकर उपरे हैं डॉक्टर शर्मा ने खुद कौफी के पोधों को उगाने के साथ हीमाचल परदेश के विभिन क्षेत्रों के किसानों के लिए मुफ्त में पोधे बाणकर किसानों की आर्थिक स्थितिक में सुधार करने का बेड़ा उठाया है और आज क्षेत्र के विभिन किसानों ने उतपादन शुरू भी कर दिया है दक्षिन भारत में पैदा होने वाले कोफी की फसल अब हिमाचल परदेश के निचले इलाकों में भी लहरा रही है जहां पर हिमाचल परदेश के किसान बंदरों जंगली जानबरों के नुकसान के कारण खेती पाड़ी छोड़ चुके हैं करीब 65% परदेश की भूमी बंजर हो चुकी है जंगली जानपरव आबारा पशों के गहर से परदेश की किसान बेहाल है उनके पास सिबाय पारंपरे क्रिशी के अलाबा कोई आय को बढ़ाने का बिकल्ब भी नहीं है अगर आज की परिस्तिती पर नजर डालें तो पिछले कई वर्षों से परदेश सरकारों ने केबल एक योजनाओं पर ही काम किया धरातल पर कोई भी योजना किसानों की मदद नहीं कर पाई जिसके कारण आज परदेश की किसान क्रिशी बागबानी छोड़ने को मजबूर हो गए है उनके लिए कौफी की फसल बरदान सिध हो रही है जिला बिलासपुर के घुमारवी उपमंडल की पंचायत मराहना के गाउं मजोटी के रहने बाले डॉक्टर बिक्रम शर्मा ने अपने घर में कौफी का उतपादन कर दूसरों के लिए मशाल और युबाओं के लिए प्रेणा स्त्रोत बनकर उपरे है डॉक्टर शर्मा ने खुद कौफी के पोधों को उगाने के साथ हिमाचल परदेश के बिभिन क्षेत्रों के किसानों के लिए मुफ्त में पोधे बांटकर किसानों की आर्थिक स्थिती में सुधार करने का बीडा उठाया है और आज क्षेत्र के बिभिन किसानों ने बादन शुरू किया है। हिमाचल प्रदेश की भुगोलिक व पर्यवर्ण परिस्तितियों को देखते हुए पिछले 17 वर्षों से बाणी जीक कृषी बागवानी के शोध्व परसार में लगे डॉक्टर बिक्रम शर्मा ने बताया कि अब उन्होंने प्रदेश की के प्रदानमंत्री ने उन्हें कॉफी वर्ड के निदेशक मंडल में पहले बार उत्री भारत से प्रतिनी दित्व करने का मोका दिया है। प्रन्तु इसके बाबजोत पिछली कॉंग्रेस के सरकार ने कॉफी जैसी महतपूर्ण बानिजिक फसल पर ध्यान देना उचित नह कॉफी हिमाचल परदेश में मैं 1999 में लेकि आया था और कॉफी एक अंतररास्टिया बानिजिक फसल है जैसे सबी जानते हैं इसके बारे में प्रन्तु ये उत्री भारत में ना होते हुए ये दक्षिनी भारत में करनाटका से शुरू ही थी तो करनाटका और हिमाचल परद परदेश को मैंने यहां पर टेस्ट किया था जिसमें से तीन परदेश कामया हुई ये मेरा ड्रेम प्रोजेक्ट रहा और मैं इसके उपर जो है वो पिछले 20 सालों से लगातार करे रत हूँ आज ये जो प्रजेक्ट है ये हिमाचल के तकरीबन निचले क्षेतर में सभी ज सार से ले रहे हैं और बहुत जल्द इस प्रोजेक्ट को हिमाचल के बने जिक फसलों का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लेके लोगों को इसके लिए जागरूख किये जाएगा